अकबर बीरबल की कहानी सबसे बड़ी चीज संसार में सबसे बड़ी चीज स्टोरी इन हिंदी एक बार की बात है बीरबल दरबार में मौजूद नहीं थे इसी बात का फाइदा उठा कर कुछ मंतरीगन बीरबल के खिलाफ महाराज अकबर के कान भरने लगे उनमें से एक कहने लगा, महाराज, आप केवल बीर्बल को ही हर जिम्मेदारी देते हैं, और हर काम में उनी की सला ली जाती है, इसका मतलब यहा है कि आप हमें अयोग्य समझते हैं, मगर ऐसा नहीं है, हम भी बीर्बल जितने ही योग्य हैं. महाराज को बीर्बल बहुत प्रियत है, वहां उनके खिलाफ कुछ नहीं सुनना चाहते थे, लेकिन उन्होंने मंत्रीग्रों को निराश न करने के लिए एक समाधान निकाला, उन्होंने उनसे कहा, मैं तुम सभी से एक प्रश्न का जवाब चाहता हूं, मगर ध्यान रहे कि अगर तुम लोग इसका जवाब न दे पाए, तो तुम सबको फासी की सजा सुनाई जाएगी। दर्बारियों ने जिज़त कर महाराज से कहा, ठीक है महाराज, हमें आपकी ये शर्ट मनजूर है, लेकिन पहले आप प्रश्न तो पूछिए। कर कहा, याद रहे कि इस प्रश्न का उत्तर सटीक होना चाहिए, मुझे कोई भी अटपटा सा जवाब नहीं चाहिए। इस पर मंत्रीगों ने राजा से इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए कुछ दिनों की महलत मांगी, राजा भी इस बात के लिए तैयार हो गए। महल से बाहर निकल कर सभी मंत्रीगर इस प्रश्न का उत्तर ढूंडने लगे, पहले ने कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी चीज भगवान है, तो दूसरा कहने लगा कि दुनिया की सबसे बड़ी चीज भूख है, तीसरे ने दोनों के जवाब को नकार दिया और कहा कि कोई चीज नहीं है और भूख को भी बरदाश्ट किया जा सकता है इसलिए राजा के प्रश्न का उत्तर इन दोनों में से कोई नहीं है धीरे धीरे समय बीता गया और मोहलत में लिये गए सभी दिन भी गुजर गए फिर भी राजा द्वारा पूछे गए प्रश्न का जवाब न मिलने पर सभी मंतरीनों को अपनी जान की फिक्र सताने लगी कोई अन्य उपाए न मिलने पर वो सभी बीरबल के पास पहुचे और उन्हें अपनी पूरी कहानी सुनाई बीरबल पहले से ही इस बात से परिचित थे उन्होंने उनसे कहा मैं तुम्हारी जान बचा सकता जैसा मैं कहूं, सभी बीर्बल की बात पर राजी हो गए। अगले ही दिन बीर्बल ने एक पालकी का इंतजाम करवाया, उन्होंने दो मंत्रीनों को पालकी उठाने का काम दिया, तीसरे से अपना हुक का पकड़वाया और चौथे से अपने जूते उठवाएं वस्वयम पा हैरान थे, इससे पहले कि वो बीर्बल से कुछ पूछते, बीर्बल खुद ही राजा से बोले, महाराज, दुनिया की सबसे बड़ी चीज गरज होती है, अपनी गरज के कारण ही ये सब मेरी पालकी को उठा कर यहां तक ले आए हैं, यह सुन महाराज मुस्कुराएं बिना न रह सके और सभी मंत्रीगन शरम के मारे सिर जुकाए खड़े रहे, कहानी से सीख, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है, कि हमें कभी भी किसी की योग्यता से जलना नहीं चाहिए, बल्कि उससे सीख लेकर खुद को भी बहतर बनाने की कोशिश करनी चाहिए,